तो आपको बता दे कि इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊँगी कि लंबे वक्त के ब्रेक के बाद रनवीर और दिपिका फाइनली घूमने निकले हैं और आपको मैं दिखाऊँगी उनकी एक इंट्रेस्टिंग तस्वीरे इस वीडियो में नमस्कार मैं स्थिक्धास फ़ागत करती हूँ आपका बेग हेडलाइन्स पर तो कुरोना काल के लंबे वक्त के ब्रेक के बाद पाइनली रनवीर और दिपिका अपने घर से कदम निकाल चुके हैं और आपको बता दे की हमेशा की तरह दोनों ही अपने ड्रेस के मामले में हमेशा से बहुत हायिलाइटिड रहें और इस बार भी दोनोंने मैचिंग ड्रेसेज पहने हैं और आपको बता दी कि लंबे समय से दोनों घर के अंदर बिलकुल लोग थे क्योंकि लोगडाउन का वक्त चल रहा था और शूटिंग भी नहीं थी लेकिन काफी समय के बाद अब उन्होंने फाइनली बाहर वर निकल कर अब वर घूमने चार हैं और फाइनली अपने कुछ फ का तोरते रहे हैं और अन्वीर और दिपका की चोरी की बात करें तो वो तो बिलकुल पर्फेक्ट काफ expertise कई लोगो और कई फैन्स की यह जो कफ INTERFLA हैं बहुत बड़े बनन हैं लोग दिपिकाु और अन्वीर के क्योंकि यह दोनों बलकुल परफेक्श कापल से प्रूप्र कर दो जो शुड़ू है गळनाब हैजय। मेम, डिपाँ मेम दिपिका मैं में यहाप पर आप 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 और आपको साथ ही साथ यह भी बता दे कि रनवीर और दिपिका साथ में जल्दी एक फिल्म यानी 83 क्लास ओफ 83 में नजर आने वाले हैं और इस फिल्म में कपल देव की रोल में रनवीर सिंग दिखेंगे और साथ ही साथ उनकी वाइफ यानी कपल देव की वाइफ दिपिका बनी है तो इस फिल्म में काफी दिलचस्ब होगा इन दोनों कबल्स को यानी रनवीर और दिपिका को साथ में देखने का या मज़ा काफी अच्छा होगा और काफी इंटरेस्टिंग होगा कि हम इस फिल्म में दोनों को एक साथ देख पाएंगे आप भी मताएं कि आप कितने एक्साइटेड हैं दोनों को साथ में देखने के लिए इस फिल्म में और तमाम बॉलिवुड खबरों के अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे चानल के साथ